जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को KP study point YouTube channel पर। तो आप सभी को बता दें, वन विभाग के तरफ से forest guard पोस्ट पर नई भर्ती जारी कर दिया गया है और इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन भी आ चुका है। तो अगर आप सभी वन विभाग के अंतर्गत काम करना चाहते हैं, यानी कि जॉब करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज की इस वीडियो में इस भर्ती की अप्लाई डेट, इसकी लास्ट डेट, इसकी age limit, selection process complete जानकारी आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन और इसमें जो टोटल पोस्ट है आपका आठ सौ चौरानवे पोस्ट है, यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे बात करें जो ये वैकेंसी आपका जारी किया गया है, इसकी ऑनलाइन आवेदन जो है आपका 24 अगस्त 2021 से शुरू होगा और इसका लास्ट डेट जो रहेगा 7 अक्टूबर 2021 तक। और इसके अलावा यहाँ पे जो लिखित परीक्षा आपका होने वाला है वह अनुमानित समय यहाँ पे बताया गया है कि दिसंबर 2021 में कंडक्ट कराया जाएगा। तो इसका जो है आपका फॉर्म अप्लाई शुरू होगा 24 अगस्त से, जिसमें आठ सौ चौरानवे जो है आपका टोटल पोस्ट रहने वाला है। इसके बाद बात करें इस भर्ती की और डिटेल्स के बारे में, तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं आपकी वैकेंसी के बारे में जानकारी दिया गया है। ये forest guard पोस्ट पर ये भर्ती है। इसमें जो सैलरी आपका रहेगा इक्कीस हज़ार सात सौ से शुरू होगा और उनहत्तर हज़ार सौ रुपया तक आपको सैलरी मिलने वाला है। इसमें लेवल थ्री का सैलरी आपको दिया जाएगा। यहाँ पे बात करें आयु सीमा की, तो आप सभी देख सकते हैं एज लिमिट आपका मिनिमम अठारह होना चाहिए और मैक्सिमम अट्ठाईस वर्ष, यानी कि अगर आप 18 से 28 वर्ष के बीच है तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा गवर्नमेंट रूल के अनुसार ओबीसी और एससी एसटी कैंडिडेट को जो है इसमें आपको छूट मिल जाएगा। यहाँ पे बात करें इस भर्ती की, जो आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वह यहाँ पे बताया गया है, आप सभी देख सकते हैं इंटरमीडिएट बताया गया है, यानी कि ट्वेल्थ पास है तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि ट्वेल्थ पास इसमें मांगा गया है। इसके बाद बात करें इस भर्ती की शारीरिक मापदंड के बारे में, तो पुरुष के लिए जो है एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए और महिला के लिए 150 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। और यहाँ पे सीना के बारे में बताया गया है कि आपको 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन करना होगा। यहाँ पे बात करें जो ये भर्ती है, आपको बता दें कि चेस्ट जो इसमें रहेगा आपका 80 सेंटीमीटर जो है आपसे मांगा जाएगा और 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन करके जो है आपको पचासी सेंटीमीटर करना होगा। यहाँ पे बात करें जो ये भर्ती है, इसमें आप अगर आप सभी इन सभी जनजाति से है, जैसे कि गोरखा, नेपाली, असामी, लद्दाखी, सिक्किम, भूटानी, गढ़वाल, कुमाऊन, नागा, अरुणाचल प्रदेश, ये कुछ जो है अनुसूचित जनजाति और ये सभी जो कैटेगरी से अगर आप सभी बिलोंग करते हैं तो आपको जो है यहाँ पे हाइट में छूट देखने को मिलेगा। पुरुष के लिए एक सौ बासठ, एक सौ बावन सेंटीमीटर और महिला के लिए 145 सेंटीमीटर हाइट रहेगा। तो ये जो है कुछ कैटेगरी जो होते हैं गोरखा, डोगरा, मराठा, ये सभी को जो है यहाँ पे छूट मिलेगा। इसके बाद बात करें इस भर्ती के अंतर्गत जो आपका यहाँ पे देख सकते हैं जो फिजिकल टेस्ट होगा इसमें रनिंग जो आपका कराया जाएगा 25 किलोमीटर रनिंग होगा और ये चार घंटे में आपको जो है अधिकतम जो समय है आपको चार घंटे इसमें दिया जाएगा। इसके बाद महिला के लिए जो है चौदह किलोमीटर रनिंग कराया जाएगा और अधिकतम चार घंटे इसमें भी आपको दिया जाएगा। तो जो मेल के लिए है 25 किलोमीटर और फीमेल के लिए 14 किलोमीटर आपका रनिंग होगा। इसके बाद यहाँ पे बात करें इस भर्ती की आपकी जो है लिखित परीक्षा के बारे में, तो 100 अंक का जो है आपका एग्जाम होगा जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न रहेंगे और ये दो घंटा आपको इसमें समय दिया जाएगा, जिसमें सामान्य हिंदी, सामान्य ज्ञान, सामान्य अध्ययन से प्रश्न जो है आपके पूछे जाएंगे। लिखित परीक्षा आपका कंडक्ट कराया जाएगा। इसके बाद इस भर्ती की लिखित परीक्षा की तिथि भी आपको बताया गया था कि दिसंबर 2021 में जो है होगा, यानी कि अनुमानित डेट जो है बताया गया है। अब यहाँ पे बात करें इस भर्ती के बारे में और काफ़ी सारे डिटेल्स दिया गया है, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट जो आपका काउंट किया जाएगा एक जुलाई 2021 से, यानी कि एक जुलाई 2021 तक अगर आपका 18 वर्ष मिनिमम है तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एक जुलाई से जो है इसका एज काउंट होने वाला है। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं एक जुलाई 2021 को अभ्यर्थी की आयु न्यूनतम 18 वर्ष तथा अधिकतम 29 से अधिक नहीं होना चाहिए, यहाँ पे जानकारी आपका दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं जो आपको एज रिलैक्सेशन दिया जाता है पाँच वर्ष और तीन वर्ष, ये सभी जानकारी यहाँ पे दिया गया है जिसे मैंने आप सभी को पहले बताए हैं। अब बात करें इस भर्ती के बारे में तो आप जो है इंडियन नागरिक होना चाहिए, तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं और काफ़ी सारे यहाँ पे जानकारी दिया गया है इस भर्ती के बारे में। और इसके अलावा आप सभी को बता देते हैं कि जो इसमें अप्लीकेशन फ़ी आपका लगने वाला है वह कितना रहेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो अगर आप सभी जनरल या पिछड़ा वर्ग से हैं तो तीन सौ रुपया और जो एस सी एस टी जो कैंडिडेट होते हैं उनके लिए एक सौ पचास रुपया इसमें लगने वाला है। और एग्जाम के बारे में यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है। और दोस्तों आप सभी को बता दें कि ये जो वैकेंसी आपका है ये उत्तराखंड के तरफ से जारी किया गया है, यानी कि उत्तराखंड स्टेट से ये वैकेंसी जो है जारी किया गया है। तो अगर आप सभी उत्तराखंड से है तो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, और नहीं तो अगर आप दूसरे स्टेट से हैं तो आपको जनरल कैटेगरी में जो है काउंट किया जाएगा। यानी कि उत्तराखंड से है तो आप जिस कैटेगरी से है उस कैटेगरी के अकॉर्डिंग जो है आपको वहां पे छूट मिल जाएगा। लेकिन अगर आप अलग स्टेट से हैं तो जनरल कैटेगरी के अंतर्गत आपको रखा जाएगा। तो अगर आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।